आयु सीमा की अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो उम्र सीमा है, शिशु मंदिर के लिए अगर आप आवेदन करेंगे तो न्यूनतम सीमा 19 और अधिकतम जो है 45 वर्ष। और विद्या मंदिर के लिए अगर आप आवेदन करेंगे, जो पीआरटी के कैंडिडेट हैं, तो न्यूनतम आयु 21 वर्ष और अधिकतम आयु 45 वर्ष रखी गई है। ठीक है, यानी यहाँ पर जो है डीएलएड, Btc, बीएसटीसी, बीएड वाले कैंडिडेट सभी इसमें आवेदन कर पाएंगे। ऑफिशियल वेबसाइट पर जो है सारी चीज़ें चेक करने वाले हैं। चलिए देख लेते हैं फटाफट से कैसे जो है इसमें अप्लाई करना है, सिलेक्शन क्या कैसे ये करेंगे। शिशु मंदिर, तो मैंने आपको बताया कि शिशु मंदिर अलग और विद्या मंदिर अलग है। अगर शिशु मंदिर के लिए आप अप्लाई करेंगे तो न्यूनतम आयु 19 वर्ष है, ठीक है, और विद्या मंदिर के लिए न्यूनतम आयु 21 और दोनों के लिए अधिकतम आयु 45 वर्ष है। सैलरी भी इन्होंने जो है अलग अलग बता दी है इसमें। शिशु मंदिर के लिए प्राथमिक स्तर पीआरटी प्राइमरी टीचर्स के लिए विषय हैं विज्ञान, गणित और अंग्रेजी। इसमें शैक्षणिक योग्यता जो है ट्वेल्थ या फिर स्नातक है। पे बैंड अगर जो कैंडिडेट जिन्होंने इस ग्रेजुएशन किया हुआ है, डीएलएड किया हुआ है, तो उनकी जो सैलरी रहेगी यहाँ पर लगभग आप मान सकते हैं कि 28,200 तक इनकी सैलरी रहेगी। बिल्कुल PERMANENT पोस्ट है। और जिन कैंडिडेट ने ग्रेजुएशन के साथ में डीएलएड किया है तो उनकी सैलरी जो है इसमें अधिक रहने वाली है। ठीक है, विद्या मंदिर माध्यमिक स्तर जो ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स हैं उसमें सब्जेक्ट हैं भौतिकी, जीव विज्ञान, रसायन, गणित, इतिहास, संस्कृत, हिंदी, अंग्रेजी एंड भूगोल। इसमें शैक्षणिक योग्यता कहा है कि ग्रेजुएशन आपकी होनी चाहिए और जो शारीरिक शिक्षा विषय है इसमें वीपीएड वाले अप्लाई करेंगे, जिनका संगीत, गायन, वादन या नृत्य है तो संगीत विषय में स्नातक या समकक्ष, और बाकी जो विषय हैं तो उसमें बीएड। सैलरी जो है इसमें क्या रखने वाले हैं ये, तो सैलरी इसमें जो है लगभग 48,700 तक आपकी सैलरी इसमें बनेगी। वरिष्ठ माध्यमिक ट्वेल्थ को पढ़ाने के लिए, इलेवन ट्वेल्थ को पढ़ाने के लिए जिन्हें पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स कहते हैं, तो भौतिकी, रसायन, जीव विज्ञान, गणित, अंग्रेजी, अर्थशास्त्र, व्यावसायिक शिक्षा, लेखाशास्त्र ये विषय हैं। इसमें जो है संबंधित विषय में आप जो है मास्टर डिग्री आपने किया हो और सैलरी इसमें लिखा है पे बैंड जो ये बताया है, तो लगभग इसमें सैलरी जो है 49,000 के लगभग आपकी रहने वाली है। तो ये वैकेंसी है। ये वैकेंसी जो है कहाँ से जारी की गई है, तो ये वैकेंसी दैनिक हिंदुस्तान एवं द हिंदुस्तान टाइम्स समाचार पत्र में दिनांक 17 नवंबर 2024 को प्रकाशित है। सार्वजनिक विज्ञापन ये भारतीय शिक्षा समिति bihar पटना, ठीक है, यहाँ से वैकेंसी है। ये लिख रहे हैं कि भारतीय शिक्षा समिति bihar एवं शिक्षा शिशु शिक्षा प्रबंध समिति bihar के मार्गदर्शन में चलने वाले दक्षिण bihar के सरस्वती शिशु विद्या वरिष्ठ माध्यमिक विद्या मंदिर में योग्य, कर्मठ एवं अनुभवी आचार्य, शिक्षक और शिक्षिकाओं की आवश्यकता है।
और भी देख लेते हैं, आयु सीमा आपको ये पूरा बता दिया है। अन्य सुविधा इसमें ग्रेजुएटी, भविष्य निधि, स्थायी होने पर आवास भत्ता भी देय होगा। कह रहे हैं कि अगर जो भी कैंडिडेट PERMANENT हो जाते हैं तो उनको जो है यहाँ पर रहने की सुविधा भी जो है प्रोवाइड होगी। 15 दिसंबर 2024 तक 300 शुल्क के साथ ऑनलाइन आवेदन भारतीय शिक्षा समिति bihar की ऑफिशियल वेबसाइट है B S S Patna dot I N, ठीक है। तो ये ऑफिशियल वेबसाइट है। आपका जो है इसमें एप्लीकेशन फ़ीस जो है थ्री हंड्रेड रुपीज़ लग रही है, चाहे आप किसी भी कैटेगरी के कैंडिडेट हो। ऑनलाइन जो है आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। एग्ज़ाम होगा इसमें, सिलेक्शन बता दिए कैसे होगा, एग्ज़ाम के थ्रू होगा। तो एग्ज़ाम 28 दिसंबर 2024 को होगा। प्रथम पाली में जिसमें प्राइमरी और पीजीटी टीचर्स के लिए होगा और द्वितीय जो पाली होगा उसमें ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स के लिए होगा। एडमिट कार्ड जो है डाउनलोड कर सकते हैं 17 दिसंबर 2024 से। कहाँ पर जो है सेंटर पड़ेगा, एग्ज़ाम आपका कहाँ होगा, तो जो बाहरी राज्य के कैंडिडेट हैं उनको पहले ही जो है जानकारी इसकी आ, मिल जाएगी। केवल पटना में ही जो है इसमें एग्ज़ाम लिया जाएगा। 10 बजे से 12 बजे तक तो पीआरटी और पीजीटी के लिए होगा और 2 से 4 बजे तक टीजीटी के लिए होगा, ठीक है। इसमें फ़ोन नंबर भी इन्होंने दिया है, अगर आप जो है इसमें फ़ोन करना चाहेंगे तो साढ़े दस बजे से पाँच बजे तक कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर जो है मैं आप लोगों को बता देती हूँ कैसे जो है नोटिफिकेशन आपको चेक करना है। जैसे ही आप गूगल पे सर्च कर लेंगे या फिर इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को लिंक शेयर कर दिया जाएगा, उस पर क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्ट यहाँ पर होम पेज पर आ जाएंगे। तो थोड़ा सा जो है नीचे आना है और यहाँ पर यहाँ पर देखें न्यूज़ में व्यू ऑल पर क्लिक कर लेंगे। अब देखिए ये विज्ञापन जो है आप लोगों को बिल्कुल स्पष्ट दिख जाएगा। थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेंगे और पूरा देख लेना है अच्छे तरीके से। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.